नमस्कार दोस्तों, बिज्ञान वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है आज हम आठवी कक्छा के अर्धियाय फसल, उत्पादन, एबं प्रवंध का महत्वपूर्ण प्रस्नों का अभ्यास करने जा रहे हैं तो आएए प्रस्नों के तरफ बढ़ते हैं पहला प्रस्न है, निम्न पर अपने सब्दों में एक पैराग्राफ लिखिए कौ, मिट्टी तैयार करना आएए इसका उद्धर जानते हैं हसल की बुआई से पहले मिट्टी की तैयारी आवस्यक है मिट्टी की जुदाई करना तथा उसे बरावर किया जाने का कार्य मिट्टी की तैयारी कहलाती है हसल के लिए मिट्टी तैयार करना पहली प्रकिरिया है मिट्टी तैयार करने के लिए सर्व पर्थम खेत को हल से जुदाई की जाती है उसके बाद मिट्टी को बड़ावर किया जाता है मिट्टी को जुदाई करने से उसके ओवांचनिय पौध हे जर से उखर जाते हैं तथा मर जाते हैं मिट्टी में पाए जाने वाले पोसक तत्व मिट्टी के परत में कुछी सेंटीमीटर तक पाए जाते हैं मिट्टी की जुताई से वे पोसक तत्व उपर आ जाते हैं जिससे पौधों को पोसक तत्व प्राप्त करने में आसानी होती है मिट्टी के पोला तथा भुरभुरी होने से पौधे के जर आसाने से मिट्टी के अंदर जा पाते हैं अगला प्रस्म निम्ण पर अपने सब्दों में एक पैराग्राफ रिखिए खा बुआई आए इसका उत्तर जानते हैं मिट्टी की तेयारी के बाद बुआई हसल उत्पादन के लिए दूसरा चरण है बीजों को मिट्टी में डाल कर मिट्टी की एक परत से ढखना बुआई कहलाती है बुआई के लिए अच्छे बीजों का चयन आवश्यक है बिना अच्छे बीजों के सभी पौधे अंकुरित नहीं होते और फ़सल अच्छी नहीं होती है पौधों को सही तथा प्रयाप्त पोशन मिलने के लिए बीजों को समान तथा प्रयाप्त दूरी पर बोया जाना आवश्यक है बुआई के लिए हाथो या ओजार का प्रियोग दोनों होता है बुआई हसल की एक महत्वपूर्ण प्रकिरिया है अच्छी फसल के लिए अच्छी बुवाई अति आवश्यक है अगला प्रश्ण निम्न पर अपने सब्दों में एक पैराग्राफ दिखिए गौ निराई आईए इसका उत्तर जानते हैं खेतों में फसल के साथ साथ अन्य अवांचित पौधे भी उग जाते हैं चुकि ये पौधे पोसक तत्व प्राप्त गरने में मुख्य फसल से प्रति असपरधा करते हैं इसलिए इन्हें अवांचित पौधे कहा जाता है इन आवांशित पौधे को खरपतवार कहा जाता है खरपतवार को खेतों से हटाने का कार्य निराई कहलाता है निराई प्राया हातों से खुरपी आदी की मदद से की जाती है निराई में खर पतवार नासी जो एक रशायन है का शिरकाव कर्क भी खर पतवार को हटाया चाता है अगला प्रश्न निम्न पर अपने सब्दों में एक पैराग्राफ लिखिए घह, थ्रेशिंग, आये इसका उत्तर जानते हैं फसल तयार होने तथा कटाई के बाद दोनों तथा भूसे को अलग करना थ्रेशिंग कहलाता है छोटे किसान अनाज के दानों को भटक कर अलग करते हैं दानों को भूसे से अलग करना वीनोइंग कहा जाता है कॉम्बाइन मशीन, हर्वेस्टर तथा थ्रेशर का शेयुक्त रूप है आजकल हसल के पक जाने के बाद कॉम्बाइन मशीन द्वारा दानों तथा भूसे को अलग किया जाता है भूसे तथा दानों को अलग करने के लिए फटकने का काम हाथो द्वारा या थ्रेशिंग मशीन द्वारा किया जाता है अगला प्रश्न असपस्ट कीजिए कि उर्बरक खाद से किस प्रकार भीन है आईए उत्तर जानते हैं उर्बरक का उत्पादन बड़ियोग सालाओं में होता है बड़े पैमाने पर उर्बरक का उत्पादन फैक्ट्रियों में किया जाता है जबकि खाद को खेतों में बनाया जाता है उर्बरक एक औकारवनिक लवन है जिसे कृत्रिम रूप से बनाया जाता है जबकि खाद एक प्राक्रिटिक प्रदार्थ है जिसे गोबर, मानव अवसिस्ट तथा अन्य चैविक अवसिस्टों के बीघाटन से प्राप्त किया जाता है उर्ब्रक से मिट्टी में ह्यूमस की दिध्धी नहीं होती है जबकी खाद से मिट्टी को हुमस की प्राप्ती प्रचूर मात्रा में होती है उर्ब्रक में पौधो के लिए आवश्यक पोशक तत्व यदा नाइट्रोजन, होस्फोरस आधी प्रचूर मात्रा में होते हैं जबकि खाध में पौधों के लिए आवश्यक पोशक तत्व तुलनात्मक रूप से कम होते हैं अगला प्रश्य सिचाई किसे कहते हैं? जल संदक्षित करने वाले सिचाई की दो वीदियों का वर्नन कीजिए आए इसका हम उत्तर जानते हैं समय समय आवश्यक्ता के अनुसाथ खेतों में जल देनी की प्रगिडिया सिचाई कहलाती है सिचाई को अंग्रेजी में इरिगेशन कहा जाता है सजीव को जल की आवश्यक्ता होती है चुकि पौधे भी सजीव हैं अता उन्हें भी जीवित रहने के लिए जल की आवश्यक्ता होती है पौधे आवश्यक्त खनीच बधार्थ मिट्टी से जरों के द्वारा ही अवसोशित करते हैं बीजो के अंग्पूरन से लेकर पौधों में भोजन बनाने की प्रकिरिया से लेकर अन्य सभी प्रकिरियाओं के लिए जल की आवश्यक्ता होती है मिट्टी में नमी भसल की पाले तथा गर्म हवा से भी रक्षा करता है चुकि भसलों के पौधे प्राया छोटे होते हैं जिसके कारण उनकी जड़े भी जमीन के अंदर अधिक गहराई तक नहीं जाती है जिससे वे जमीन की उपड़ी परतों से ही जल का अवसोशन कर पाते हैं अतह अच्छे तथा स्वास्त फसल के लिए सिचाई आवर्ष्यक है कुए, नदी, तालाव, जील, वर्षा, नलकूप, आदी सिचाई के स्रोत हैं जल संदक्षित करने वाले सिचाई की दो वीदियां इस परकार हैं पहला छिर्काव तंत्र छिर्काव तंत्र को अंग्डेजी में स्प्रिंकल सिस्टम कहा जाता है छिर्काव तंत्र में मोटर पंप तथा पाइप की मदद से जल को खेतों तक पहुँचाया जाता है इस छिरकाव तंत्र की विधी में जल की बचत के साथ साथ अधिक दूरी तक जल को पहुँचाया जाता है छिरकाव तंत्र का उपयोग, प्रायः और समतल तथा बलुही भूमी में सिचाई के लिए किया जाता है जहां नालियों की मदद से जल को पहुँचाना संभव नहीं होता है पर दूसरी विधी है ड्रिप तंत्र ड्रिप तंत्र को अंग्रेजी में ड्रिप सिस्टम कहा जाता है ड्रिप तंत्र में जल को मोटर पंप की मदद से पाइपों में भेजा जाता है इस ड्रिप तंत्र की विधी में जल बूंद बूंद कर पौधों पर किरता है फल्दार पौधें बगीचें आदि के लिए ड्रिप तंत्र से सिचाई किया जाना अत्यांत ही उप्योगी है इस ग्रिब तंत्र से सिचाई में जल की बड़वादी बिल्कुल नहीं होती है अगला प्रश्ण यदि गेहुं को खरीब रित्व में उगाया जाए तो क्या होगा? चर्चा कीजिए आई हम इसका उत्तर जानते हैं गेहुं के भासल को कम नमी तथा कम तापमान की आवर्शकता होती है वर्शा रित्व में खेतो में जल अत्यधिक मात्रा में रहने से अत्यधिक नमी रहती है बलकि अधिकान खेतो में जल जमाव होता है चुकि वर्शा रित्व गर्मी में आती है इसलिए इसमें तापमान भी काफी अधिक रहता है यदि गेहूं की भासल को वर्षारीतु में उगाया जाए तो अधिक तापमान तथा खेतों में जल जमाओं के कारण पौधे बहुत ही कम उगेंगे तथा वे उगने वाले पौधे भी अधिक तापमान के कारण मर जाएंगे जदि गेहूं की भसल को वर्षा रितु में उगाया जाए तो अधिक तापमान तथा खेतों में जल जमाओं के कारण पौधे बहुत ही कम उगेंगे तथा वे उगने वाले पौधे भी अधिक तापमान के कारण मर जाएंगे अता गेहों की फसल को वर्षा रितु में नहीं उगाया जाता है उगाये जाने पर फसल नहीं होकर केवल संसाधन की बढ़वादी होगी इस तरह से दोस्तों हम इस अधियाय के महत्वपूर्ण प्रस्णों का अभ्यार कर चुके हैं आसा करता हूँ कि आप सभी को आज के सारे प्रस्णों का उत्तर अच्छे से समझने आये होंगे मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए अधियाय के साथ धन्यवाद